Hello friends, मैं हूं अजीज, आप देख रहे हैं movies talk show channel, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं बॉलीवुड से लेकर पैन इंडिया के लेवल पर रिलीज हो रही सारी की सारी फिल्मों की अपडेट के बारे में, जो कि सच में छोटे और काफी ज्यादा कमाल के हैं। यानी कुछ फिल्मों की रिलीज डेट कंफर्म हुई है तो किसके फर्स्ट लुक को ऑफिशियली रिलीज किया गया है, तो कुछ फिल्मों के ट्रेलर की कंफर्मेशन दे दी गई है। जिन सभी पर मुझे लगता है अब आपके समय को बिल्कुल भी ना बर्बाद करते हुए सीधे आ जाते हैं मुद्दे पर। लेकिन उससे पहले बनती है मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट, जो की है इस चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो बात की जाए सबसे पहले अपडेट की, तो ये अपडेट है प्रभास की Salaar फिल्म की, या फिर कहूँ केजीएफ फिल्म के डायरेक्टर प्रशांत नील की Salaar, जिसकी हाँ ऑफिशियल रिलीज डेट पहले भी कंफर्म की गई थी कि फिल्म 28 सितंबर साल 2023 को रिलीज होगी। तो अब उस पर मोहर लगाते हुए होम्बाले फिल्म्स के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर इसकी ऑफिशियल रिलीज डेट के छोटे से ग्लिम्स को रिलीज कर कर ये बात ऑफिशियली फिर से कंफर्म कर दी गई है। इसी बात को बताते हुए कि ये फिल्म अपनी रिलीज डेट को बिल्कुल भी नहीं छोड़ रही और ये फिल्म इस साल 28 सितंबर को ही रिलीज हो रही है, जिसके लिए अब एक्साइटमेंट तो बनती ही है, क्योंकि ऑब्वियसली फिल्म प्रशांत नील की है। और देखना इंटरेस्टिंग ये भी रहेगा कि क्या ये फिल्म सच में केजीएफ के यूनिवर्स से जाकर कनेक्ट हो भी रही है या नहीं। जिससे हटकर अब अगली अपडेट की बात करें तो यह update Amitabh Bachchan starring film section 84 की है, जिस फिल्म में उनके अलावा दिशा पेंटी को भी कास्ट कर लिया गया है। और ये फिल्म असल मायने में कोर्टरूम ड्रामा है, जिसे किसी और ने नहीं बल्कि ऋषभ दास गुप्ता ने बनाया है, जो कि इसके पहले take in the girl on the train और कोड नेम तिरंगा जैसी फिल्म को डायरेक्ट कर चुके हैं। जिससे हटकर अब बात की जाए NTR 13 film की, तो फाइनली काफी इंतजार करवाने के बाद इस फिल्म के प्रोडक्शन को शुरू कर दिया गया है, जिसकी एक छोटी सी टीजर वीडियो को डालकर इस बात की कंफर्मेशन दी गई है कि अब असल मायने में एनटीआर अपने इस प्रोजेक्ट में पूरे दिलो जान से लग गए हैं, जिसमें हाँ उनके अगेंस्ट जाह्नवी कपूर की भी कंफर्मेशन कर दी गई है। और रिसेंटली इस फिल्म के साथ एक ऐसा ही काफी बड़ा नाम हॉलीवुड से ब्रैड मुनीज का भी जोड़ा गया है, जिन्होंने अपने करियर में जो स्क्रीन पर आपको दिख रही है बड़ी बड़ी हॉलीवुड की फिल्में, उनके वीएफएक्स का डिपार्टमेंट संभाला है, जिससे ये बात भी साफ हो जाती है कि ये फिल्म अच्छे खासे हैवी वीएफएक्स के बजट को भी अपनी इस फिल्म में जगह दे रही है। लेकिन कैसे, फिलहाल तो उसका जवाब मेरे पास नहीं, और न ही इस फिल्म की ऑफिशियल रिलीज का कि ये फिल्म असल मायने में कब रिलीज होगी। बाकी देखते हैं कि इस फिल्म से डायरेक्टर कोटाला शिवा आचार्य के पाप को धो भी पाते हैं या नहीं। और इसके अलावा ये भी देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि असल मायने में इस फिल्म का टाइटल रखा क्या जाता है, क्योंकि अब ये फिल्म पैन इंडिया लेवल पर रिलीज की जाएगी। और अब जहाँ पर बात हो रही है एनटीआर की, तो रामचरण तेजा की भी बात कर लेते हैं, जिनका एक काफी लटका हुआ प्रोजेक्ट यानी कि आरसी फिफ्टीन जिसे शंकर ने बनाया है, उसे टाइटल दे दिया गया है। और ये टाइटल Game Changer का है, जिसके टाइटल के अनाउंसमेंट का ट्रेलर आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा। लेकिन इस फिल्म के साथ जो बड़ी मिस्ट्री है वो अब भी मिस्ट्री ही बनी हुई है कि ये फिल्म कब रिलीज होगी। बट हाँ, ये बात कंफर्म हो गई है कि इस फिल्म को भी अब रामचरण तेजा की फिल्म को देखते हुए पैन इंडिया लेवल पर रिलीज किया जाएगा।
अगेन क्वेश्चन मार्क कब। बाकी अब बात करें सनी पाजी की ब्लॉकबस्टर फिल्म गदर वन के बाद बनाई गई टू फिल्म की, तो जैसे कि आप सभी को पता है कि ये फिल्म इसी साल 11 अगस्त की ऑफिशियल रिलीज डेट पर सेट है, तो वहीं इसका टीजर ट्रेलर अब आना भी बनता है, जो कि अब काफी स्ट्रॉन्ग रूमर के अकॉर्डिंग इसी मंथ में सेट कर दिया गया है, लेकिन कब उसकी श्योरिटी किसी के पास नहीं, लेकिन ट्रेलर इसी मंथ आएगा, आई मीन टीजर, ये बात कंफर्म है। और ऐसी ही कंफर्मेशन वेंकटेश की अपकमिंग फिल्म सेंधाव की रिलीज डेट को भी दे दी गई है, जो कि इसी साल पैन इंडिया लेवल पर बाईस दिसंबर रिलीज की जाएगी, जिसकी कास्टिंग की लिस्ट में नाम नवाजुद्दीन सिद्दीकी का भी ऐड कर दिया गया है। और ऐसे ही पैन इंडिया पर, आई मीन पैन इंडिया के लेवल पर रवि तेजा की upcoming film Tiger Nageswara Rao को भी सेट कर दिया गया है, जिसके इस ऑफिशियल पोस्टर के साथ इस फिल्म की ऑफिशियल रिलीज डेट इस साल की 20 अक्टूबर की भी कंफर्म कर दी गई है। और हाँ, इसके अलावा फिर से आ जाए एनटीआर के प्रोजेक्ट थर्टीन पर, तो जबकि फिल्म पैन इंडिया लेवल पर बन रही है, तो इस फिल्म में एक नाम सैफ अली खान का भी जोड़ा गया था, जिन्होंने फिलहाल तो इसी रूमर के अकॉर्डिंग इस फिल्म के इस प्रोजेक्ट को छोड़ दिया है, आई मीन उनके कैरेक्टर के उस रोल को, जो अगर सच है तो उसके पीछे का रीजन मुझे लगता है कि जल्दी निकल कर आएगा, या फिर हो सकता है कि इस फिल्म के बनने के बाद हमें पता चल जाए कि असल मायने में सैफ अली खान ने इस मेगा बजट की फिल्म को क्यों छोड़ दिया, जो कि एनटीआर के नाम के साथ ही ब्लॉकबस्टर अभी से बन जाती है। और फिर आखिरी और छोटी अपडेट में बात कर लेते हैं अजय देवगन की नीरज पांडे की डायरेक्ट की गई फिल्म औरों में कहाँ दम था फिल्म के बारे में, तो इस फिल्म के साथ नाम academy award winner M M Keeravani का भी जोड़ा जा रहा है, लेकिन अभी के लिए तो ये टीम अप फिलहाल तो रूमर के तौर पर चल रहा है, जिस पर ऑफिशियल श्योरिटी नहीं दी गई, लेकिन वो इस प्रोजेक्ट के साथ जुड़ सकते हैं, इसकी रूमर बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग है। जिन सारी की सारी अब अपडेट को लेकर आपकी क्या राय बनती है वो आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हो, क्योंकि अब वक्त है इस अपडेट वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। बाकी मैं हूं Aziz, movies talk show channel like share और Subscribe भूलना मत। मिलूंगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में, टिल then bye.